आप जब इस वक्त सुल्तानपुर में हैं, जो अयोध्या के बहुत करीब है, आपको उत्तर प्रदेश के अंदर पिछली बार भारतीय जनता पार्टी को 2014 की तुलना में 9 सीटों का घाटा हुआ था, पिछली बार इकहत्तर था, इस बार 2019 में बासठ। क्या वो सीट वो कॉम्पनसेट करते हुए दिखाई पड़ती है भारतीय जनता पार्टी वहां पे? और आपको क्या लगता है, क्या आज की तारीख में अगर ये हो कि चुनाव होगा तो BJP और इंडिया गठबंधन में कौन आपको आगे दिखाई पड़ता है और क्यों?
मेरे हिसाब से पूरे उत्तर भारत में इसके बावजूद कि इस समय सारा मीडिया एकदम एक तरफा अयोध्या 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 कर रहा है और हम सब लोग उससे प्रभावित हो रहे हैं।
हम्म, हम्म,
इसके बावजूद अब की उत्तर भारत में BJP को कठिनाइयां होने वाली हैं। ये कठिनाई उतनी बड़ी नहीं है, लेकिन वो जो, जो अभी कार्तिकेय ने कहा, अगर वो ह-, राजस्थान में तीन चार सीटें हार जाते हैं, वो सिर्फ एक सीट हारे थे, जो भी उनसे बाद में मिल गया था, अलायंस में उनके चला गया था, पूरा राजस्थान जीते थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
उनके स्ट्राइक रेट जो है उत्तर भारत में कहीं कहीं हंड्रेड परसेंट, कहीं नाइन्टी फाइव परसेंट, कहीं नाइन्टी परसेंट।
हम्म,
उनको थोड़ा सा भी डेंट बहुत नुकसान करेगा। जैसे दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस अब की मिल के लड़ेंगी, सात की सात सीट BJP की थी।
हम्म, हम्म,
अगर दो सीट भी वो हार जाते हैं या एक सीट भी हारते हैं तो एक उनके खाते में से कम होती है और एक इधर के खाते में बढ़ती है।
हम्म,
पंजाब में अलायंस हो चुका है। पंजाब में जो लड़ाई होगी, कांग्रेस और, अ, आम आदमी पार्टी आमने सामने लड़ेंगी। इसलिए लड़ेंगी कि अगर वो स्पेस छोड़ देंगी तो अकाली दल और BJP का अलायंस हो जाएगा और वो अपोजिशन का स्पेस ले लेगी। लेकिन उनका चंडीगढ़ में अलायंस हो गया है और चंडीगढ़ म्युनिसिपैलिटी में उनका मेयर और डिप्टी मेयर होने जा रहा है।
हम्म,
चंडीगढ़ की सीट पे भी उनका अलायंस हो गया है। तो कश्मीर से अलायंस शुरू हो रहा है और यहाँ दिल्ली तक, हरियाणा तक हम उसे पूरी तरह से होते हुए देख रहे हैं।
जी।
उत्तर प्रदेश में भी बीएसपी नहीं आएगी, मुझे अब पूरी तरह से लगता है। लास्ट में कुछ जादू वादू हो तो पता नहीं, अभी तक मुझे मैं उसके बिना देख रहा हूं उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में कमोबेश जो स्थिति पिछले चुनाव में थी वैसी रह सकती है, लेकिन किसान आंदोलन ने डेंट किया है। जाट समुदाय में, हरियाणा वो राजस्थान में भी हमने देखा उसके मतों का प्रतिशत, अ, विपक्ष की ओर बढ़ा है।
हम्म,
जाट समुदाय का मत प्रतिशत यहां भी बढ़ रहा है।
हम्म,
अभी ट्रांसपोर्टरों की हड़ताल आधी अधूरी हुई थी, फिर से होने की संभावना है।
हम्म,
और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, इनमें आप पाएंगे, और उत्तर प्रदेश भी उसमें से, इनमें से कुछ सीटों का हेरफेर एनडीए के खाते में कम हो सकता है।
जी।
कुछ मैं कह रहा हूं, बहुत नहीं, लेकिन चूंकि ये सीटें, जैसा हमारे दूसरे लोगों ने बताया और सही बताया, ये सीटें तमिलनाडु से बढ़ना असंभव है, केरल से बढ़ना असंभव है, और अब तो कर्नाटक से भी बढ़ना असंभव है, क्योंकि कर्नाटक में आप उतनी सीटें भी नहीं लड़ेंगे जितनी आपके पास हैं।
हम्म, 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 हम्म।
तो वहाँ 1-2 सीटें भी वहाँ भी कम हो सकती हैं। आंध्र प्रदेश में आप नहीं है, वहाँ कांग्रेस आ रही है इमर्ज होके।
हम्म।
वहाँ की रेटिंग्स जो है अ, राहुल गांधी की रेटिंग और मोदी जी की रेटिंग लगभग बराबर है वहाँ के जो सर्वेक्षण आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
दोनों की स एक्सेप्टेंस बराबर है। तेलंगाना उन्होंने अभी हाल में जीता है। तेलंगाना में वो अ, आगे रहने की लड़ाई लड़ेंगे और उनको संभावना है कि वो आगे रहेंगे।
हम्म।
तो परिस्थितियाँ वो नहीं है जो टेलीविज़न चैनलों के ज़रिए अयोध्या की दिखाई जा रही हैं। जब कैलकुलेशन हम करते हैं और ज़मीन पे उनको बहुत नीचे उतार के माइक्रो लेवल पे देखने की कोशिश करेंगे, तो हम पाएँगे कि अभी बिहार में बिहार में नीतीश कुमार एक के बाद एक ऐसे कदम लेते जा रहे हैं, जिससे वो लगभग मुझे लगता है कि या तो BJP को उसकी टैली पे रोक देंगे या उसमें से कुछ सीटें छीन लेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
तो ये महाराष्ट्र में भी बहुत फॉर्मिडेबल ढंग से इंडिया काम कर रहा है। जो 3, 4, 5 राज्य हैं इधर के और दूसरी बात, 2 राज्य खासकर उड़ीसा और आंध्रा, इसमें जो रीजनल पार्टीज़ हैं, उन्होंने इस बार एनडीए को पकड़ रखा था अपरोक्ष रूप से।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन इस बदली हुई परिस्थिति में उनकी अपनी इंटरनल सोच ये है कि अगली लोकसभा के वक़्त हमें अपनी संख्या कोशिश भर ज़्यादा लेके आनी है, जितनी ज़्यादा हो सके और वो लोग उस पे बहुत सीरियस काम कर रहे हैं, जिससे उस समय की बार्गेनिंग में अगर कोई कम रह जाता है या दोनों पक्ष 272 से नीचे रहते हैं, तो हमारी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगी, हमारे भरोसे से वो जाए।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो इलेक्शन ये आज की तारीख में बहुत क्लिष्ट हो गया मेरा ये कहना है, चीज़ें वैसी नहीं है जैसी टेलीविज़न चैनलों को अयोध्या के ज़रिए दिखा के हमारे दिमाग को प्रभावित कर रही है।
हम्म। आ बिल्कुल। शीतल, अब मैं एक छोटा हाँ या ना, अभी आपको BJP के एज मिल, मिलता दिखाई पड़ता या नहीं?
BJP 303 सीट नहीं पाएगी ये मैं कह सकता हूँ आज।
ठीक है।
272 पाएगी कि नहीं ये तो मैं अ, नहीं कह सकता, लेकिन 303 सीटें नहीं पा रही है BJP, ये बिल्कुल तय है।
हम्म। ठीक है।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।